दोस्तों नमस्कार, मैं जगन्नाथ गौतम, deshrojana यूट्यूब मंच पर आपका स्वागत है। दोस्तों, 8 तारीख को हरियाणा के रिजल्ट आए जो एग्जिट पोल के हिसाब से तो कांग्रेस को जिता रहे थे, 60, 65, 70 सीटें दे रहे थे, लेकिन जब एक्चुअल रिजल्ट 8 अक्टूबर को आए तो जस्ट उसके उल्टा हो गया। कांग्रेस चुनाव हार गई और भाजपा तीसरी बार सत्ता में आ गई। कांग्रेस की जो भविष्यवाणियां एग्जिट पोल में हो रही थीं या सारा मीडिया कर रहा था कि 60, 65, 70 तक सीटें आ सकती हैं, उसे मात्र 37 या 38 सीटें मिली, जबकि भाजपा 48 सीट जीतने में कामयाब रही। हालांकि पिछली बार से कांग्रेस ने 6 या 7 सीटें ज़्यादा जीती, उसी प्रकार भाजपा ने भी पिछली बार के चुनावों से 8 सीटें ज़्यादा जीती। लेकिन एक कॉमन बात जो, जो देखने में आई कि वोट शेयर कांग्रेस का 11-12% बढ़ गया और दोनों का जो वोट शेयर हरियाणा के चुनावों में रहा लगभग 39% रहा और भाजपा कांग्रेस से सिर्फ 0.09% यानी 1% का भी मामूली सा अंतर से पीछे रह गई। और मोटे तौर पर हम कहेंगे तो भाई दोनों को उनतालीस उनतालीस प्रतिशत वोट मिले, लेकिन जो बारीक सा बाल भर जो अंतर रह गया इसी के, इसी ने शायद कांग्रेस को हराने का काम किया। तो बात वोट प्रतिशत पर आकर अटक रही है और हम वे-, विवेचन लगातार कर रहे हैं कि हा-, कांग्रेस के हार के कारण उस पर हम लगातार वीडियो बना रहे हैं। जैसे जैसे सूचनाएं हमारे पास आ रही हैं कि कांग्रेस हारी तो क्यों हारी, या हम यूं भी कह सकते हैं कि कांग्रेस एक और हार के कारण अनेक।
दोस्तों, कहा तो ये भी जा रहा है कि हुड्डा ग्रुप ने कांग्रेस हाईकमान पर कब्जा कर लिया। जो कांग्रेस के प्रभारी थे दीपक बावरिया, कथित रूप से वो भी हुड्डा ग्रुप की उंगलियों पे नाच रहे थे और जब उनकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत थी तब वो बीमार होकर जो अस्पताल में भर्ती हो गए। दीपक बावरिया जी की जगह किसी नए व्यक्ति की भी नियुक्ति नहीं की गई कि भाई कोई उम्मीदवार शिकायत करे तो किससे करे। वेणुगोपाल जी भी किसी का फोन नहीं उठा रहे थे। सुनने में तो ये भी आया है कि कुमारी शैलजा ने भी इन दोनों को संपर्क करने की कोशिश किया तो किसी ने उनका फोन नहीं उठाया। और जिस तरीके से 90 में से 72 सीट हुड्डा गुट ने कब्जाई और उन जो 72 सीटें थीं उनमें जिस तरीके से भाई भतीजावाद चला या जो भी कारण रहे हों, और दबी जबान से कहा तो ये भी जा रहा है कि पैसा भी टिकट वितरण में चला, लेकिन हम उसकी पुष्टि नहीं कर सकते क्योंकि हमारे सामने तो कोई लेन देन टिकट के लिए हुआ नहीं है, हमारे सामने तो टिकट बिके नहीं। लेकिन इस तरीके की दबी जबान से ये बातें भी कही जा रही हैं। लेकिन ये अवश्य माना जा रहा है कि हुड्डा ग्रुप कांग्रेस पर हावी था, इसलिए हुड्डा ग्रुप की ही जिम्मेदारी थी कि वो ज़्यादा से ज़्यादा कांग्रेस के उम्मीदवारों को जिताने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा दे। लेकिन दोस्तों, हुआ क्या कि जितना <clears throat> दबाव हुड्डा गुट ने कांग्रेस हाईकमान पर बनाया कि हम ऐसे सीट जीत लेंगे, हम ऐसे सीट जीत लेंगे, लेकिन दोस्तों उन्होंने, उन्होंने भी लग, अब ऐसा लगता है कि ज़मीनी स्तर पर हुड्डा गुट ने भी वो काम नहीं किया जो कांग्रेस को जिताने के लिए करना चाहिए था। और जिस जाट समुदाय की नुमाइंदगी हुड्डा जी करते हैं, बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है, और हरियाणा के कई पत्रकार तो ये दावा कर रहे हैं कि जाटों ने ही कांग्रेस को हराने का काम किया।
जाटों ने ही कांग्रेस को उतने वोट नहीं दी जितनी देनी चाहिए थी, या जाटों को जितनी कांग्रेस ने टिकट दी थी जिस प्रतिशत में, उस लिहाज से भी जाटों ने झोली भर भर कर कांग्रेस को, कांग्रेस उम्मीदवारों को टिकट नहीं दी। हरियाणा के एक वरिष्ठ पत्रकार का मानना है कि जाटों ने सिर्फ और सिर्फ तिरपन परसेंट जाटों ने कांग्रेस को वोट दी। यदि का, यदि जाट साठ, सत्तर, पिछहत्तर परसेंट वोट कांग्रेस को देते तो वो उनतालीस उनतालीस परसेंट का जो रेशो है उसमें कांग्रेस आगे निकल जाती और कांग्रेस चालीस प्रतिशत से ऊपर वोट लेती, भाजपा उनतालीस से पैंतीस, छत्तीस, सैंतीस पे कहीं अटक जाती और कांग्रेस के वोट एक दर्जन से ज़्यादा बढ़ जाते और कांग्रेस जमीनी स्तर पर जीतने का काम करती। और जाटों ने चूंकि मात्र तिरपन परसेंट जाटों ने कांग्रेस को वोट दिया, जबकि जिस तरीके से जाट मतलब कांग्रेस, कांग्रेस मतलब जाट, ये माहौल बन गया था हरियाणा में, और बाकी पैंतीस बिरादरी की एक तरीके से अनदेखी की बात कही जा रही है। हालांकि अनदेखी तो, तो पूरी तरह नहीं कही जा सकती, लेकिन सवाल तो उठ ही रहा है। जैसे जाट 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 का मुद्दा उछाला गया, जितना ज़्यादा उछाला गया, जितना हुड्डा ग्रुप को ज़्यादा उछाला गया, उतने ही दूसरी जातियां या अदर्स या पैंतीस छत्तीस बिरादरियां, पैंतीस बिरादरियां जो है कांग्रेस से थोड़ी दूर होती चली गई। उसका एक और उदाहरण मैं दूंगा। उसका दूसरा उदाहरण ये है कि भाई जहां आरोप ये लग रहा है कि भाई जाटों ने कांग्रेस को वोट नहीं दिए, यानी जाट पूरा वोट देते तो कांग्रेस जीतती, या यूं भी कहा जा रहा है कि जाटों ने कॉंग्रेस को हराया। उसी तरीके से जाटव समुदाय ने भी, दलित समाज के जाटव समुदाय, समुदाय ने भी कांग्रेस को भर भर कर वोट नहीं दिया। केवल पचास प्रतिशत जाट, दलित जाटव समाज ने कांग्रेस को वोट दिया और पचास परसेंट दूसरी तरफ चले गए। और दूसरी तरफ कितने चले गए उसी का आप इस बात से अंदाजा लगा सकते हैं कि पलवल से कांग्रेस के उम्मीदवार चौधरी उदयभान, जो दलित समुदाय से हैं, जाटव जाटव समुदाय से हैं, उनको भी उनकी अपनी सीट पर लगभग तीन हजार वोटों से हार का सामना करना पड़ा। और ये तो आप जानते ही हैं कि रिजर्व सीट है होडल, और इस सीट पर दलितों की भारी संख्या है। लेकिन दोस्तों, हकीकत ये है कि कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष चौधरी उदयभान जो होडल की रिजर्व सीट से खड़े हुए थे, उस पर भी जाटों ने और जाटव समाज, जो जाटव दलित समाज ने भी उनका साथ नहीं दिया, उनको झोली भर भर कर वोट नहीं दिए। इसलिए कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष तक को हार का मुंह देखना पड़ा। अब कांग्रेस अध्यक्ष अपनी सीट पर इतना ध्यान क्यों नहीं दे पाए? वो जमीनी स्तर पर कहाँ चूक कर गए कि जो कोर वोट है कांग्रेस का बताया जा रहा था इस इस चुनाव में, तो जाट और जाटव भी उनसे क्यों विमुख हो गए और प्रदेश अध्यक्ष को हराने का काम किया। तो दोस्तों, ये कोई बड़ी बात नहीं है जो मैं कह रहा हूं कि जाट और जाटव, जिनसे सबसे ज़्यादा उम्मीद थी कि भर भर झोली ये कांग्रेस को वोट देंगे, और जिस तरीके से इन्होंने लोकसभा चुनावों में भर भर कर कांग्रेस को वोट दिए जाट, दलित और मुस्लिम ने, वो कारनामा इन जातियों ने विधानसभा चुनावों में नहीं किया और इन्होंने भाजपा सहित अन्य लोगों को भी वोट दिए। यही कांग्रेस का हार का बड़ा कारण बना। और कांग्रेस की आंधी चल रही है, लहर चल रही है, सुनामी आ गई है, इसी ऐसे सपने देखती रही और ज़मीनी स्तर पर प्रदेश अध्यक्ष तक ने अपनी सीट बचाने का काम नहीं किया। तो ये तो चिंतन मनन का काम है कि क्यों ऐसा हुआ। लेकिन इसके अलावा कुछ और भी कारण हैं जो कांग्रेस की हार का कारण बताए जा रहे हैं कि हुड्डा खेमा हाई दिल्ली बैठे हाई कमान को गुमराह करता रहा।
कि चिंता मत करो, हम तो जीत रहे हैं, हमारी आंधी चल रही है, कांग्रेस की आंधी चल रही है, सुनामी आ गई है। तो यहाँ पर हाई कमान भी शायद अपनी जिम्मेदारी से नहीं बच सकता। हाई कमान को अपने खुफिया सूत्रों के अनुसार जमीनी स्तर पर ये देखना चाहिए था कि जो हुड्डा ग्रुप किन्हीं चाहे मीडिया, Social media के माध्यम से या हर मीडिया के माध्यम से हवा चलने की बात कह रहा था, तो क्या वाकई में हवा वो थी या नहीं थी? जिस समय पूरे देश में कांग्रेस की हवा बनाने का काम कांग्रेस के आला कमान को करना चाहिए था, चूंकि आगे और विधानसभा चुनावों के काम आ रहे, आ, आ, समय आ रहा है, चाहे वो, आ, महाराष्ट्र हो, बिहार हो या फिर दिल्ली भी है और राज्यों के भी आएंगे, तो उस लिहाज से भाजपा, अ, कांग्रेस हाईकमान को भी इस बात पर पैनी नजर रखनी चाहिए थी। और जो समय हरियाणा में राहुल गांधी को देना चाहिए था, उस समय वो अमेरिका यात्रा कर रहे थे। राहुल गांधी ने अंतिम सप्ताह में दो तीन जन, जनसभाएं की। प्रियंका गांधी ने भी गंभीरता से हरियाणा के चुनावों को नहीं लिया और वो भी दो तीन जनसभाएं कर पाई, जबकि जरूरत इस बात की थी कि राहुल गांधी, प्रियंका गांधी और खड़गे जी को कम से कम पंद्रह दिन लगातार धुआंधार अपनी जनसभाएं हरियाणा में कांग्रेस को जिताने के लिए करनी चाहिए थी। और कुमारी शैलजा की क्या तकलीफ है, सुरजेवाला जी की क्या तकलीफ है, या अन्य कांग्रेसी नेताओं की क्या तकलीफ है, या अन्य गुटों की क्या तकलीफ है, उनको भी सुलझाने का काम कांग्रेस हाईकमान ने नहीं किया। दीपक बावरिया जी भी ने भी नहीं किया, वेणुगोपाल जी ने भी नहीं किया, राहुल गांधी, प्रियंका गांधी ने भी नहीं किया। अब जब चुनाव निपट गए हैं, भाजपा हार गई है, तो अब उन सब कारणों का चिंतन मनन हो रहा है कि कांग्रेस हरियाणा में हारी तो क्यों हारी। तो उसका कोई एक कारण नहीं है। मैं फिर इसी ये वही सेंटेंस कहकर अपना ये वीडियो समाप्त करूंगा कि कांग्रेस एक और हार के कारण अनेक, पूरी तरीके से किसी एक पर भी जिम्मेदारी नहीं डाली जा सकती। जहां जहां कमियां हैं और जो हमको दिख रही हैं, एक पत्रकार होने के नाते हम उनकी निशानदेही कर रहे हैं कि कहां कहां कांग्रेस से चूक हुई और कांग्रेस क्यों हारी। तो दोस्तों, ये हमारा लगातार सीरीज चल रही है, दे, deshrojana ये सीरीज चला रहा है कि कांग्रेस जीतते जीतते क्यों हारी और उसकी कहाँ कहाँ कमियाँ रहीं और भविष्य में वो ये कमियाँ ना करे और जो आने वाले चुनाव हैं, चाहे महाराष्ट्र चाहे और राज्य हैं, यदि ऐसी ही भूल उसने आगे भी की तो कांग्रेस को की लुटिया पूरी तरीके से डूबने से कोई नहीं बचा पाएगा। चूंकि आप जानते हैं, पूरा देश जानता, पूरी दुनिया जानती है कि भाजपा का जिस प्रदेश में चुनाव जिस दिन खत्म होता है वो अगले चुनाव की तैयारियां उसी दिन से शुरू कर देती है। लोकसभा का चुनाव 2024 में 4 जून को खत्म हुआ तो भाजपा ने 2029 के लोकसभा चुनाव होने की तैयारी उसी दिन से शुरू कर दी। तो कांग्रेस और भाजपा के चुनावी तैयारियों का सबसे बड़ा फर्क जो है ये है। और भाजपा के जीतने का कारण वो डे वन से रात दिन 24 घंटे अगला चुनाव जीतने के लिए काम करती है, और जबकि कांग्रेस के नेता हवा हवाई ज़्यादा बातें करते हैं। मैंने जैसा कि मैं पूरी तरीके से तो राहुल गांधी, प्रियंका गांधी को नहीं कह सकता, लेकिन ये जब हम कांग्रेस भाजपा के नेताओं का अध्ययन करेंगे, उनकी शैली को जीत देखेंगे कि भी वो चुनाव लड़ने के लिए 365 दिन काम करती हैं, तो क्या कांग्रेस के नेता का या हाईकमान भी 365 दिन चुनाव जीतने के लिए काम करते हैं? लेकिन अंत में ये कहते हुए कि कुछ पत्रकार किन्हीं भी कारणों के चलते से चलते बेशक राहुल गांधी पर भी उंगलियां उठा रहे हैं, लेकिन मैं उनको जायज़ नहीं मानता। सबसे बड़ी आशा की किरण है कांग्रेस में या देश में तो राहुल गांधी ही हैं, लेकिन राहुल गांधी को हरियाणा के चुनावों में जो खामियां रही हैं उन खामियों को दूर करना पड़ेगा यदि कांग्रेस को जीत की, जीत के रास्ते पर डालना है और आने वाले विधानसभा चुनावों में एक अच्छी परफॉर्मेंस कांग्रेस ने करनी है तो अभी से उनको रात दिन एक करना पड़ेगा चुनाव जीतने के लिए। तो दोस्तों, इसी के साथ मेरा ये आज का वीडियो समाप्त होता है।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें deshrojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें।